नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल DNS में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बायोलॉजी की वो Top 20 क्वेश्चन को कवर अप करेंगे जो कि यूपी कॉलेज के Bsc Biology के एंट्रेंस एग्जामिनेशन में बार-बार पूछे जाते हैं। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यूपी College Varanasi से संबंधित न्यूज़ नोटिस के साथ-साथ वहाँ पे होने वाली प्रवेश परीक्षाओं की जानकारी भी इस चैनल के माध्यम से आपको दी जाती है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको 20 प्रश्न यानी कि जो कि बायोलॉजी से संबंधित है वो मैं कराऊंगा, लेकिन दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको चाहूँगा कि आप अपना प्रैक्टिस भी कर लें, यानी कि आप वीडियो को देखने के बाद आप बता सकते हैं कि आपने कितने क्वेश्चंस में से कितने को राइट किया है। इसके लिए दोस्तों मैं प्रत्येक क्वेश्चंस को बताने से पहले आपको 2 सेकंड का टाइम दूंगा, या फिर वीडियो आप पॉज करके भी अपना आंसर दे सकते हैं और कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। दोस्तों, पहला जो क्वेश्चन है, which one of the following is not a fish, यानी कि इनमें से कौन सी एक मछली नहीं है। ठीक है दोस्तों, आपका पहला ऑप्शन है डॉल डॉग फिश, सेकंड है लंग फिश, थर्ड है रॉक फिश और फोर्थ है सिल्वर फिश। दोस्तों आपका टाइम स्टार्ट होता है अब, यानी कि 1 एंड 2। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका आंसर होगा सिल्वर फिश। आप अपने आंसर को मैच कर सकते हैं। वहीं दोस्तों क्वेश्चन नंबर जो नेक्स्ट है कि which is the man made cereal, which is the man made cereal, यानी मतलब कि दोस्तों इनमें से कौन सा मानव द्वारा बनाया हुआ अनाज है। ठीक है, तो आपके पास 2 सेकंड का टाइम है, जैसे कि ये स्टार्ट हुआ 1 एंड 2। दोस्तों इसका आंसर होगा बरेली। दोस्तों इसका मतलब होता है जौ होता है। ठीक है, बरेली का मतलब जौ होता है। आप अपने आंसर को देख सकते हैं। दोस्तों तीसरा सवाल है the place from where agriculture began, यानी कि वह स्थान जहाँ से एग्रीकल्चर यानी कि कृषि की शुरुआत हुई। दोस्तों इसका आंसर मैं चाहूँगा कि आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। अगर आपको क्वेश्चन नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि botanical, botanical name of, uh, pomegranate is, यानी कि दोस्तों अनार, अनार का बायोटेनिकल नेम क्या है। ठीक है दोस्तों, आपके पास 2 सेकंड का टाइम है, आप वीडियो को पॉज करके अपना आंसर दे सकते हैं। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका आंसर आपका बी इसका करेक्ट आंसर, यानी कि B is the correct answer इसका होगा। अगला क्वेश्चन है, so guys question number next है 5 की पोटैटो is a, यानी कि आलू एक है रूट, फ्रूट, ट्यूबर, बल्ब। दोस्तों आपके पास 2 सेकंड का टाइम है, आप वीडियो को पॉज करके अपना आंसर दे सकते हैं। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा होगा आपका थर्ड, यानी कि tube, tuber, sorry tuber. Okay So guys next question is that the question number six is normal blood pressure of a man, यानी कि दोस्तों सामान्य एक मनुष्य का सामान्य ब्लड प्रेशर कितना होता है। ठीक है, आपके पास ऑप्शन है एक, एक ऑप्शन है एक सौ बीस बटे अस्सी यानी कि one twenty upon eighty, next nineteen upon one hundred forty, one option number third one twenty upon one sixty and option number fourth eighty five upon one hundred twenty. दोस्तों आप इसका आंसर वीडियो को पॉज करके दे सकते हैं। जैसा कि इसका आंसर होगा फर्स्ट, यानी कि क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर होगा एक सौ बीस बटे अस्सी M M H G. Okay, question number seven is that how many muscles are found in our body, यानी कि दोस्तों हमारे शरीर में कितनी मांसपेशियां, यानी कि एक मानव के बॉडी में कितनी मांसपेशियां पाई जाती है। ठीक है दोस्तों, आपका ऑप्शन है 365 यानी कि 365, 656 एंड 665 एंड जो लास्ट है कि 556। दोस्तों आप इसका आंसर दे, दे सकते हैं वीडियो को पॉज करके। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो होगा थ्री वाला, यानी कि छः सौ पैंसठ। ओके, आप अपने आंसर को चेक कर लीजिए। So guys next question is that question number eight, the number of teeth, the number of teeth which are replaced in a man are, यानी कि दोस्तों अस्थायी, यानी कि मानव में अस्थायी दांत कितने होते हैं। ठीक है दोस्तों, आपके पास दो सेकंड का टाइम है, आप इसका आंसर दे सकते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर होगा आपका ट्वेंटी, यानी कि बीस दांत मनुष्य के अस्थायी दांत होते हैं। Next question guys, which organ of the body never rest, यानी कि दोस्तों मनुष्य का वो कौन सा बॉडी का अंग है जो कभी आराम नहीं करता। दोस्तों आपके पास दो सेकंड का टाइम है। जैसा कि पहला ऑप्शन है eye, pancreas and liver and the last option is heart. दोस्तों इसका आंसर हार्ट होगा, यानी कि हृदय। हृदय दोस्तों, क्योंकि हृदय आपको पता है जब हमारा धड़कन अगर हृदय हार्ट रुक जाएगा तो आपकी आप डाइट हो सकते हैं, मर सकते हैं। Okay so guys next question है क्वेश्चन नंबर टेन कि how many bones are human skeleton, यानी कि दोस्तों एक स्वस्थ मनुष्य में, यानी कि एक मनुष्य में, मतलब स्वस्थ नहीं एक मनुष्य में कितनी हड्डियाँ होती हैं। तो आपके ऑप्शन है 200, 205, 280, 206। तो दोस्तों इसका आंसर होगा 206। बहुत ही नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन है, लेकिन दोस्तों ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, क्योंकि आप जानते हैं कि जनरल क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं। गाइस क्वेश्चन नंबर 11 है richest source of vitamin C is, यानी कि दोस्तों विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है। ठीक है, आपका ऑप्शन है सिट्रस, गुआवा, बनाना, एनोला। दोस्तों इसका ऑप्शन होगा, राइट आंसर इसका होगा इलेवेंथ का आपका फोर्थ, यानी कि एनोला का दोस्तों मतलब होता है आंवला। आप इसको ध्यान रखिए, आप अपने आंसर को इससे मैच करा सकते हैं।
So guys, next question is that which of the following blood groups is considered as a universal donor, यानी कि दोस्तों इनमें से वो कौन सा ब्लड ग्रुप है जो कि सर्वदाता यानी कि यूनिवर्सल डोनर है। ठीक है, आपके ऑप्शन है ए, बी, ए बी और ओ। दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो होगा, क्वेश्चन नंबर 12 का डी, यानी कि O. Okay, this O is the right answer. So next question guys, question number 13 is the element found in the haemoglobin in, यानी कि दोस्तों हीमोग्लोबिन में वो कौन सा तत्व पाया जाता है। ठीक है, तो दोस्तों इसका ऑप्शन यानी कि आंसर आपको बताने के लिए 2 सेकंड का टाइम है। मैं आपको ऑप्शन बता रहा हूँ कि F E C U M G Z N. दोस्तों इसका आंसर होगा F E. Okay guys, question number 14 है aril is edible part of which fruit. दोस्तों यानी कि वो एरिल का कौन सा भाग यानी कि फल का कौन सा भाग खाया जाता है, मतलब खाने योग्य होता है, लीची, मैंगो, बनाना और एप्पल। दोस्तों ये आंसर मैं चाहूँगा कि आप कमेंट बॉक्स में इसे बताएं, अगर आपसे नहीं आता है तो आप इसका आंसर मुझे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। ओके, आपको ये क्वेश्चन खुद से करना है, जैसे कि आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 15 है guys, how many pairs of nucleotides are found in our helix of DNA. दोस्तों क्वेश्चन नंबर जो 15 है इसका ऑप्शन है इलेवेंथ, ट्वेल्थ, थर्ड है कि 10 और फोर्थ है 8। दोस्तों इसका आंसर होगा 10। Okay, 10 is the correct answer. Next question guys, question number 16 है A B O blood group was discovered by, यानी कि दोस्तों A B O blood group किसने ढूंढा था, यानी कि किसके द्वारा इसकी खोज हुई थी। दोस्तों आपका ऑप्शन है मेंडल पहला, दूसरा है मॉर्गन, तीसरा है लैंडस्टीनर और चौथा है डार्विन। दोस्तों इसका आंसर होगा लैंडस्टीनर। आप अपने आंसर को इससे मैच करा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है rickets is case due to deficiency of vitamins, यानी कि दोस्तों जो रिकेट्स होता है घेंघा रोग, वो किस विटामिन्स की कमी से होता है। ठीक है, तो आपका ऑप्शन है ए, ऑप्शन नंबर बी, दूसरा है बी और ऑप्शन तीसरा है सी और ऑप्शन चौथा है डी। दोस्तों आपके पास 2 सेकंड का टाइम है, आप इसका आंसर दे सकते हैं। तो दोस्तों ऑप्शन डी, सॉरी यानी कि चौथा का D is the correct answer होगा इसका। Okay, next question, question number 18, who is the father of biology science, यानी कि दोस्तों uh, कहने का मतलब मेरा ये है कि बायोलॉजी साइंस के जनक कौन है। तो दोस्तों इसका आंसर होगा थर्ड, अरस्तु। ओके, आप अपने आंसर से इसको मैच करा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है which of the following is disaccharide, यानी कि डी सेकेराइड, यानी कि इनमें से कौन सा डी सेकेराइड है। ठीक है, पहला ऑप्शन है आपका फ्रक्टोज, सेकंड है मेनलोज, तीसरा है मेंटोज और चौथा है एनल्यून। दोस्तों आपके पास 2 सेकंड का टाइम में आप इसका आंसर दे सकते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर होगा थर्ड यानी कि maltose. Okay, question number next, the question number next मतलब कि क्वेश्चन नंबर आपका 20 है। Next, number of amino acid involve in synthetic of protein. दोस्तों मैं चाहूँगा कि क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर आप खुद से करें। ओके, तो दोस्तों आप किस टॉपिक पे अगला वीडियो चाहते हैं आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। और हाँ दोस्तों, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।